हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी और Superb Healthy nasta जो बनाने में बहुत ही आसान है और बिल्कुल घर पर ही रखी हुई चीज़ों से आप इसे रेडी कर सकते हो। तो दोस्तों, आप सभी से request है कि recipe में अंत तक के बने रहिएगा और चैनल पर नए हो तो दोस्तों subscribe ज़रूर करिएगा। तो recipe के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया आधा कटोरी चावल, कोई सा भी चावल आप ले सकते हो। आधा कटोरी तुअर दाल ली है और आधा कटोरी मैंने ली है मूंग की दाल। इन तीनों चीज़ों को हम एक कटोरे में या बाउल में लेकर के मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद में पाँच से छः घंटे के लिए दो ग्लास पानी डाल करके इन सभी चीज़ों में सोक होने के लिए रखेंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से फूल जाएगी ना, पाँच से छः घंटे में आराम से ये बहुत अच्छी तरह से फूल जाएंगे हमारे दाल चावल सारे। तो एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे और उसके बाद में इसे हम एक मिक्सर के जार में डालेंगे। इसे हम अच्छी तरह से एक स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो पेस्ट है बिल्कुल बनकर रेडी है। तो यहाँ हमने इसे एक बाउल में निकाल लिया है और ऐड कर रहे हैं यहाँ पर दो छोटा चम्मच जीरा। अब हम डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर, एक छोटा चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे गरम मसाला। स्वादानुसार नमक डाल देंगे। अब यहाँ पर मैंने प्याज, मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट रेडी करके रखा हुआ है। तो हम बारी बारी से इसे डालते हैं। एक बड़ा प्याज मैंने बारीक कट करके रखा हुआ था, उसे मैंने ऐड कर दिया है। पाँच से छः हरी प्याज की पत्तियों को मैंने बारीक कट करके रखा हुआ है, उसे हमने ऐड कर दिया है। चार से पाँच लहसुन की कली और थोड़ा सा अदरक मैंने यहाँ पर कूट के रखा हुआ है, पेस्ट बना करके रखा हुआ था, उसे डाल दिया और दो से तीन हरी मिर्च को डाल दिया। अगर आप लहसुन अदरक के पेस्ट को या प्याज को स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप कर सकते हो। दो से तीन करी लीव्स को हम यहाँ पर इस तरह से तोड़ करके डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। और अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, मैंने एक आलू को ऊपर से छिलके उतार लिए थे और एक किसनी की हेल्प से इसे इस तरह से कीस लिया था। पानी में डाल के रखा हुआ है ताकि ये ब्लैक ना हो जाए। तो इसे दो तीन पानी से हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद में उसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे और आलू को जो हमारी किसी भी आलू है उसे हम बैटर में या पेस्ट में डाल देंगे। और अब इन सभी चीज़ों को हम एक स्पून की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट तक के इस तरह से मिक्स करते रहेंगे ताकि सारी चीज़ें हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और यहाँ पर बनकर रेडी हमारा बैटर।
तो बैटर बनने के बाद में मैंने गैस ऑन कर लिया, एक पैन रखा है, एक चम्मच यहाँ पर मैंने घी लिया है और थोड़ा सा यानी छोटे चम्मच से थोड़ी सी यहाँ पर तिल ली है, उसे पैन में अच्छी तरह से तड़का लिया है और यहाँ पर डालेंगे तड़कने के बाद में तिल के दो बड़े चम्मच भर के हमारा जो बैटर हमने रेडी किया था उसे और स्पून की हेल्प से उसे अच्छी तरह से पैन में फैला देंगे। जब हमारा जो बैटर है वो अच्छी तरह से पैन में फैल जाएगा, उसके बाद हम इसे कवर करके रखना है। तो लगभग तीन से चार मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे ताकि अच्छी तरह से सिक जाए। बहुत हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है दोस्तों, नहीं तो क्या होगा कि राइट साइड से या ऊपर नीचे से तो लगेगा कि ये सिक चुका है, लेकिन अंदर से ये कच्चा रहेगा। तो हमें एकदम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे आराम से सिकने देना है। जितना ये अच्छा सिकेगा उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। दूसरे साइड से मैंने घी लगा दिया और अच्छी तरह से घी लगाने के बाद में मैंने पलट दिया। एक साइड से देखिए कितना परफेक्ट सिक चुका है ना। और अब हमें दूसरे साइड से भी पकाना है तो ढक्कन से मैंने ढक दिया है। यहाँ पर ऊपर वाला जो भाग है उसमें भी और घी लगा रही हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि बहुत ही Superb Healthy वाला नाश्ता बना रहे हैं तो घी का यूज़ हम भर भर के कर रहे हैं। और एक फॉक की हेल्प से इस तरह से प्रेस करते हुए हम यहाँ पर दोनों साइड में कर देंगे ताकि जो घी है वो बिल्कुल अंदर तक के उसका फ्लेवर आए हमें खाने में। लग रहा है ना बिल्कुल एकदम Superb Healthy और सुपर टेस्टी नाश्ता। बनाना भी बहुत आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और दोस्तों अगर recipe pasand आ रही हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो subscribe कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक के सबसे पहले पहुंचे। अब यहाँ पर दोनों साइड से जब हमारा जो इसे हम देसी स्टाइल पिज़्ज़ा भी कह सकते हैं जब पक जाए या सिक जाए तो यहाँ पर मैंने मोज़रेला चीज़ की कुछ स्लाइसेस इस तरह से कट करके रखे हुए हैं, इस तरह से पीसेस में उसे हम अच्छी तरह से फैला देंगे। आप और ज़्यादा यूज़ करना चाहते हो तो और ज़्यादा इसमें डाल सकते हो, अगर स्किप करना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हो। बच्चों को बहुत पसंद आता है चीज़, इसीलिए मैंने इसका यूज़ किया है। और लगभग दो मिनट में ये मेल्ट हो जाएगा, तो दो मिनट के लिए ढक्कन से कवर करके हम रख देंगे। और यहाँ बिल्कुल बनकर रेडी हमारा देसी स्टाइल पिज़्ज़ा, या आप इसे जो भी नाम देना चाहे दे सकते हैं, लेकिन खाने में बहुत ही सुपर yummy होता है ये। अगर आप इसे खा लोगे ना तो पाँच से छः घंटे के लिए आराम से आपको पेट भरा हुआ लगेगा, भूख नहीं लगने वाली है। अब हम कर लेते हैं यहाँ पे सर्व। तो मैंने उसे एक कटर की हेल्प से कट कर लिया है और यहाँ पर सर्व कर रही हूँ मैं। इसे हम हरी मिर्च, धनिया की चटनी, सॉस या केचप के साथ में खा सकते हैं, या ना भी खाएं इन सब चीज़ों के साथ, सिंपल ऐसे भी खाएंगे तो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर कर लिया है सर्व और मैं ले रही हूँ यहाँ पर केचप।
और ये बनकर रेडी है हमारा Super Healthy और सुपर टेस्टी नाश्ता। खाने में बहुत टेस्टी और बनाने में भी बहुत आसान है। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट और बिल्कुल घी से बना हुआ है, इसीलिए इसका जो टेस्ट आएगा ना, आप सभी से तारीफ़ पाओगे जिसे भी आप इसे खिलाओगे। तो अगर recipe pasand aayi हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं फिर नई recipe में नए वीडियो के साथ। Thank you.